Hello everyone, welcome to BriFuture. मेरा नाम प्रिंस चौबे है और यहाँ हम लोग बात करेंगे life expectancy जो है, यानी जो जीवन जीने का जो एक औसत आयु होती है, जो उम्र होती है, उसकी हम बात यहाँ पे करने जा रहे हैं। और एक report के मुताबिक ये देखा गया है कि India में जो life expectancy है वो दो साल कम हो चुकी है covid 19 की वजह से। तो ये एक report आई है जिसको मैंने पढ़ के यहाँ पे आपके साथ शेयर करूँगा कि किस तरह से सारी बातें कही गई हैं उस बारे में। तो उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि प्रॉपर अपडेट आप तक वीडियो का पहुँचता रहे। जैसा कि बता दूं मैं यहाँ पे जो स्क्रीन पे आप लिखा आप पढ़ सकते हैं यहाँ से, the life expectancy at birth in 2019 was 69.5 years for men and 72 years for women. यानी अगर हम बात करें 2019 की, तो उस समय जो life expectancy थी एट बर्थ, यानी जब से आप पैदा होते हैं, जब से आपका जन्म होता है तब से लेकर यानी आप कितने आयु तक आप जी सकते हैं, आपकी उम्र कितनी हो सकती है, उसके बारे में हम लोग क्या कहते हैं, life expectancy at birth. यानी 19 में जहां मेल का जो एक औसत आयु था, जो मेल का life expectancy था वो कितना था, 69.5 years, वो 2020 में कितना हो गया, 67.5 years. और जहां महिलाओं का कितना था 72 years, वो 2020 में कितना हो गया, 69.8 years. यानी यहाँ पे जो डिफरेंस कितने का आ रहा है, डिफरेंस यहाँ पे आ रहा है टू years का है, जो घट के हो चुका है। ये report अगर देखा जाए तो कहाँ से दिया गया, ये दिया गया by International Institute for Population Studies के द्वारा। यानी जो साइंटिस्ट हैं International Institute for Population Studies, उनके द्वारा ये report दी गई है। और यहाँ पे जो खास बात है ये बता रखी गई है कि the COVID 19 pandemic which has affected the lives of people worldwide. ठीक है, बिल्कुल बात सही है कि जो covid 19 pandemic है एक तरह से पूरे दुनिया के लोगों की जो लाइफ को अफेक्ट कर रखा है। Has also caused a drop in the life expectancy in India by almost two year. और इसने क्या किया है कि India में life expectancy है उसको दो साल कम कर दिया है। A statistical analysis by scientists of city-based International Institute for Population Studies has revealed. यानी इसको जो report दिया है किसने दिया है, I I F I I P S के द्वारा ये report revealed की गई है, बताई गई है, right. Analytical report which points out a drop in life expectancy at birth in both men and women due to the pandemic. और ये जो life expectancy घटी है ये किसकी वजह से, ये हुई है pandemic की वजह से हुई, हुई है, यानी covid 19 की वजह से हुई है। Has been published in a journal BBC, uh, BMC Public Health recently. यानी ये जो report है वो पब्लिश्ड कहाँ पे हुई थी, BMC Public Health में जो है, इसको एक तरह का पत्रिका है ये, वहाँ पे इस पे क्या किया, इसे पब्लिश उसमें किया गया था।
IIPS professor Suryakant Yadav has authored the report. और ये जो report है, जो IIPS के जो प्रोफेसर कौन है, सूर्यकांत यादव, उनके द्वारा ये report दी गई थी। ये पब्लिश कहाँ पे हुई थी? एक पत्रिका जो क्या है, BMC Public Health मुंबई की है, वहाँ पे इस बात को बताया गया कि life expectancy है वो दो साल इंडिया के अंदर घट चुकी है। यानी अगर हम एक आम ईयर देखें या फिर एक नॉर्मल ईयर देखें तो उसकी तुलना में, उसकी कंपैरिजन में 2020 में जो डेथ हुई है ऐसे व्यक्ति की जिनकी एज क्या रही है, 35 से 79 के बीच में रही है, उनकी डेथ कहीं ना कहीं ज़्यादा हुई है। तो वजह वजह क्या रही है? वजह रहा है covid 19, राइट। और जो IIPS डायरेक्टर हैं डॉक्टर के एस जेम्स, उन्होंने ये भी बताया कि every time we are affected with some epidemic the life expectancy at birth figures down till. यानी जब भी कोई pandemic आता है, जब भी कोई सॉरी एपिडेमिक आता है, तो ऐसे में देखा गया है, चाहे वो आ, किसी भी कॉन्टिनेंट की बात करें तो वहाँ पे आ, जो life expectancy है वो घट जाती है, वो डाउन हो जाती है जब भी कोई आपको एपिडेमिक जितनी बार भी आ रखा है उतनी बार, राइट। जैसे एग्जांपल की बात करें तो for instance after the H I V AIDS epidemic in African nations the expectancy had dropped. यानी जब एच आई वी एड्स फैला हुआ था अफ्रीकन नेशंस के अंदर तो वहाँ पे जो life expectancy है वो ऑलरेडी क्या हुई थी, वहाँ पे घट गई थी, राइट एज वेल। यानी अगर एक बार ये सब चीज़ें कंट्रोल में आ जाती हैं दोबारा से फिर वो हम लोग फिर उसे रीगेन कर लेंगे। ये बात बताई गई डॉक्टर के एस जेम के द्वारा, जो क्या है IIPS के डायरेक्टर है। ये एक report थी जिसको मैंने आपके साथ शेयर किया है यहाँ पे, बस इतना ही। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। बाकी आप जो BriFuture का जो टेलीग्राम ग्रुप है उसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे सारे जो अपडेट हैं, जो पीडीएफ है वो बराबर वहाँ पे पहुँचती रहती है, तो आप उसे भी जाके वहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much.